असलाम अलेकूम जब भी आप अमाजोन पर जनेरिक पर लिस्टिंग कर रहे होते हैं तो आपको एक एरर शो होता है इस तरह का आज कल की प्रॉब्लम बहुत जादा न्यू सेलर्स के साथ हो रहा है और पुराने सेलर्स के साथ दियो रहे हैं तो इसको रिजॉल्फ कैसे करने आज मैं आपको यह बताऊंगी जो के अब भी तक किसी ने नहीं बताया तो चलते हैं हम सेलर सेंटर पर यह हमारा सेलर सेंटर ठीक है आपने सबसे पहले जाना है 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 आप हैल्प में गए बहुत ही सिंपल और कोई मैथे यह मैं आपको भी सिखाते हूं सारी प्रॉब्लम ह दूरो जाए उसके बाद आप जाएंगे अड़िंगा प्रॉडट्स में उसके बाद न्यूं ऑप्षिंस बहुत सारे आएंगे आपने क्या करना एक रिषीवन एडर कोड और मैसेज में जाना है हि उसके बाद हमारे पास बॉप्षिंड उपन होगा एडर कोड एरर अब यहां पर आगे अडिशनल इंफॉर्मेशन दें और उसके बाद केस करें अब यहां पर आपने कौन सी इंफॉर्मेशन देनी है यहां पर आपने नोटपैड में अल्रेडी सारी चीज़े लिख लेनी है हलो एमाजॉन सेलर सपूर एसे नमबर जो भी प्रोड़क्त आप अब जो भी प्रोड़क का आप लिस्तिंग कर रहे थे जिसमें प्रोबलम आई उसका सन नमबर लिखना है टाइटल लिखना है अपनी बैच्ट इड लिखनी है मर्चण इड़क्त आइड्सुर्ट प्रोड़क्त प्र्रेस रिज्व दिस इस्यू थेंक्स आप रही और भी mail receive होगी वो mail होगा आपका कुछ यूँ के फिर वो आप से मांगेंगे वो कहेंगे के आप हमें इन और तो हेल्प वो आप से कहेंगे error का screenshot send करो और real world image send करो अब यहां पर आपने क्या करना है जो भी आपके पास product है यह एक generic product है चाहना का है लेकिन इसमें एक नाम लिखाए ब्रैंडिंग नेम है आपने इसकी पिक्चर उठा कर नहीं देनी है आपने product निकालना है जिसके ओपर कोई brand नाओ कोई लोगों ना लगा हो आपने इसको हाथ में लेनी है और हाथ में लेकर उसकी picture देनी है या टेब फोटो लेकर Amazon को send कर देंगे उसके बाद आपको कुछी घंटों बाद ये रिसीव होगा इमेल यूर बिंग अब्रूफ फॉर एसन ब्ला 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 ओके तो फिर आप आदे गंटे बाद एक घंटे बाद जब आप लिस्टिंग करोगे तो आपको एरर नहीं शो होगा त यह था simple सा method और भी कुछ आप लोगों को जानना हो तो आप लोगों मुझे comments कर सकते हैं मैं शाला आप लोगों को लाजम बताओंगी बाबाए